नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सबका ग्रोथ पॉइंट UPSC के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर संशोधित संपादक के विश्लेषण के आज के सत्र में मैं हूं आपके साथ Dhruv जानी। आज 29 जून 2021 के समाचार पत्रों में से एक लेख के बारे में हमें चर्चा करनी है। महत्वपूर्ण लेख है, सामान्य दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है एक जिम्मेदार नागरिक बनाने के लिए, वहीं परीक्षा दृष्टि से भी ये बहुत ही अहम लेख है। प्रिलिमिनरी पॉइंट ऑफ व्यू से, मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से और हमारे पर्सनैलिटी टेस्ट यानी कि इंटरव्यू में भी हमें यह मददरूप उपयोगी साबित हो सकता है। तो हिंदू न्यूज़पेपर में से आज का ये लेख रहेगा जिसका टाइटल आपको दृश्यमान है, एंटरिंग द capf turf. देखिए, capf यानी कि सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स, जो केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल है, जो अपने आप में चार पांच विभागों में विभाजित है, उसके बारे में बात करी गई है। और अगर आज का मुद्दा देखें तो आगे तो हम लोग समझेंगे ही, मगर मैं अगर आपको यहाँ हिंट दे दूँ तो सरकार के द्वारा एक सरकारी ऐसा कदम उठाया गया कि उसके द्वारा जो भारतीय सेना है वो capf का जो कार्य क्षेत्र है उसके ऊपर हावी हो रहा है, प्रभावी हो रहा है। देखेंगे कैसे ये हानिकारक है, कैसे भारतीय सेना जो है वो अपने काम तक सीमित रहनी चाहिए, capf के जो ऑपरेशन है उसमें उन्हें इंटरफियर नहीं करना चाहिए और क्यों नहीं करना चाहिए, यह सारी चर्चा आज हम लोग समझने वाले हैं। On the other side of the screen जो आप अगर कवर एनालिसिस करें तो ऊपर capf का एक प्रतीकात्मक फोटो है जहां crpf की एक कंपनी परेड दे रही है और वहीं नीचे उनकी पेरेंट एजेंसी यानी कि पूरे capf की parent agency ministry of home affairs, उसका एक प्रतीकात्मक इमेज है। और ये जो डेवलपमेंट्स नया आया है सरकार के द्वारा, ये दरअसल यहाँ मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स से ही आया है और इसके साथ ही संबंधी है। पूरा लेख देखेंगे, पूरी चर्चा देखेंगे, उससे पहले डिजिटल रेप्लिका देख ले। देखिए, this is the digital copy of today's article, today's the Hindu article which is actually important for our examination. अगर रिलेवेंस की बात करें, एग्जाम रिलेवेंस की, तो जीएस पेपर 3 में सिक्योरिटी के साथ ये मुद्दा जुड़ा है और उसमें भी security forces and their mandate के साथ ही आज की बात जुड़ी हुई है, अपने आप में महत्वपूर्ण है। साथ ही में अगर लेख की बात करें तो लेख भी अच्छा है, बहुत ही अच्छा। यहाँ, अ, जो है एक, अ, एक कन्विंसिंग एलिमेंट हमें देखने को मिलता है कि यहाँ जो सरकारी कदम है वो कैसे, अ, जो है, अ, हानिकारक है, capf के लिए हानिकारक है, वहीं नॉन टेक्निकल है। ठीक है, तो यहाँ बहुत ही अच्छी तरीके से समझाने का प्रयास किया है। एमपी नथनल के द्वारा लिखा गया है, जो कि अपने आप में crpf के रिटायर्ड डायरेक्टर जनरल थे, तो उनके द्वारा ये पूरा व्यू यहाँ दिया गया है। इनमें से कुछ तत्व देखेंगे जो हमें महत्वपूर्ण लगते हैं, अन्यथा जो संशोधित तत्व है उसमें हमें कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें देखनी है, इंक्लूडिंग फैक्चुअल।
देखिए, आमतौर पे ये हमारी जो है कार्य सूची रहती है। सबसे प्रथम निष्कर्ष की बात होती है यहाँ लेख में, फिर उसके बाद जो लेख में जो महत्वपूर्ण बातें दी गई होती है, जिनमें काफ़ी सारे तथ्यों का, काफ़ी सारी माहितियों का समावेशन होता है, उनकी यहाँ बात की जाती है। और आखिरी में इसे एग्जाम रिलेवेंट बनाने के लिए या इसमें और कोई चीज़ जोड़ने के लिए, इसे परिपूर्ण बनाने के लिए हम लोग यहाँ संशोधित तत्वों को भी इसमें उमेरते हैं, ठीक है, in the form of inputs. तो अपने आप में ये पूरी चर्चा जो है वो सनदी सेवा एवं अन्य प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण साबित हो, इसलिए यहाँ हम लोग इस एजेंडे के तहत प्रति महत्वपूर्ण संशोधित लेखों की या प्रति महत्वपूर्ण संपादकीय लेखों की चर्चा करते हैं। साथ ही में अगर आप सीरियस छात्र हैं और आगे के भविष्य में सनदी सेवा करना चाहते हैं तो आप आज ही ग्रोथमोंट UPSC के साथ जुड़े। प्लस जनरल स्टडीज़ के लिए आपको यहाँ वन स्टॉप शॉप मिलेगा, आपको यहाँ सारी चीज़ें रिगार्डिंग जनरल स्टडीज़ आपको अवेलेबल रहेगी। हमारी काफ़ी सारी सीरीज़ें चल रही है, दो सीरीज़ें चल रही है जिनमें एक के तहत हम लोग महत्वपूर्ण कानून देख रहे हैं, एक के तहत हम लोग इकोनॉमिक सर्वे का अध्ययन कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपके एग्जाम्स में काम आ सकती है, right from class one to class four. तो आप कोई भी प्रतियोगिता परीक्षा देते हो कोई किसी भी राज्य की, या आप UPSC देना चाहते हो, तो आप UPSC को आज ही सब्सक्राइब करें और हमें क्लोजली फॉलो करें, आपको एग्जाम में जो है बहुत ही उपयोगी हम लोग साबित हो सकते हैं। फिर आते हैं मेन चर्चा पर। तो आज की अगर बात करें स्पेसिफिकली तो there are three points which we are going to discuss here. सबसे प्रथम निष्कर्ष, उसके बाद महत्वपूर्ण बातें और अंत में रिसर्च एलिमेंट्स यानी कि संशोधित तत्व। सबसे प्रथम निष्कर्ष की बात करते हैं, तीन बिंदु देखने हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि सरकारी कदम, सरकारी डेवलपमेंट एक थोड़ा आपत्तिजनक आया है। देखिए क्या हुआ, केंद्रीय गृह मंत्रालय में सेना अधिकारी की नियुक्ति। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने जो है एक निर्णय लिया है और उसके तहत सेना के जो कुछ अधिकारी है उनकी नियुक्ति की गई है, मगर किस काम के लिए नियुक्ति की गई है ये एक यहाँ प्रश्न उठता है, क्यों? ठीक है, तो इसका सही जवाब है सलाह देने के लिए। कौन सा मामलों में सलाह देने के लिए? तो जो माओइस्ट परिस्थिति है, जो भारत में जो इंटरनल इंसर्जेंसी है और उसके सामने जो CAPF के ऑपरेशंस है, तो इन ऑपरेशंस को यहाँ सलाह देने के लिए कैसे एग्जीक्यूट किया जाए, कैसे उनके साथ भिड़ा जाए, ये सारी चीज़ें जो है वो अब सेना के अधिकारी गृह मंत्रालय को बताएंगे सलाह के तौर पर, सलाह के रूप में। फिर ये जिम्मेदारी जो है होम मिनिस्ट्री के ऊपर है कि वो बात माने या ना माने, वो पावर होम मिनिस्ट्री की है। मगर यहाँ इनको यानी कि आर्मी के जो अफसर्स है उनको यहाँ CAPF के ऑपरेशन में नियुक्त करना वही अपने आप में एक आपत्तिजनक फैसला है।
दूसरा मुद्दा देखें तो सरकार का यह कदम क्षतिपूर्ण है। लेखक ने यहाँ साफ तौर पर कह दिया कि सरकार यहाँ, सरकार की यहाँ भूल हो गई है, गंभीर भूल हो गई है और ये अपने आप में पूरा निर्णय क्षतिपूर्ण है, क्षतिग्रस्त है। कैसे क्षतिपूर्ण है वो यहाँ इस पूरी चर्चा में लेखक ने बताया है, अपने पूरे लेख में बताया है। काफ़ी सारे तथ्यों को हमारे सामने रखते हुए, काफ़ी सारी माहितियों को सामने रखते हुए, इतिहास का भी जिक्र लेते हुए यहाँ लेखक ने हमारे सामने काफ़ी सारी चीज़ें रखी है। तो देखेंगे एक के बाद एक। ये बात रही निष्कर्ष की। अब अगर महत्वपूर्ण बातें देखें तो देखिए, चर्चा CAPF की तालीम क्षतिग्रस्त। तो देखिए, जब कभी भी CAPF के जवानों के ऊपर, उनके कॉन्वॉय के ऊपर देश भर में जब हमला होता है, चाहे वो वामपंथी का हो, चाहे वो इंसर्जेंट्स का हो नॉर्थ ईस्ट में, तो अक्सर ये चर्चा जो है वो उठती है कि CAPF की जो तालीम है वही अपने आप में दुर्बल है। ठीक है, मगर ऐसा नहीं है और ऐसा नहीं है वो सिद्ध करने के लिए यहाँ लेखक ने हमें एक लंबी सूची दी है कि ये ये सारे कार्य है जो कि CAPF के द्वारा परिपूर्ण हुए हैं, ये ये सारी अचीवमेंट्स है जो कि CAPF ने ली है। ठीक है, तो आप उनकी तालीम के ऊपर शंका संदेह नहीं कर सकते। मगर फिर भी काफ़ी ऐसे लोग हैं जो कि अपने आप में CAPF की तालीम वो जो है उनकी काबिलियत के ऊपर शंका करते हैं, संदेह करते हैं, जिनमें मीडिया हाउसेज प्रथम है, उसके बाद कुछ आईपीएस ऑफिसर्स है जो कि अपने आप में माओइस्ट इलाके में रहते हैं मगर ऑन फील्ड कभी भी नहीं गए, मगर फिर भी वे अपना जो मत है वो एयर करने के लिए यहाँ टीवी शो में चले आते हैं और उटपटांग बातें करते रहते हैं, निवृत्त सेनानी। ठीक है, तो ये ऐसे लोग हैं जो कि अपने आप में कोई भी टेक्निकल माहिती के बिना CAPF की तालीम जो है उसको उसमें क्षति ढूंढते रहते हैं। मीडिया हाउसेस की बात करें तो वे अपनी टीआरपी बढ़ाने के लिए, आईपीएस ऑफिसर्स की बात करें तो वे अपने फेम बढ़ाने के लिए, जो अपने आप में कभी भी फील्ड के ऊपर माओइस्ट ऑपरेशन के तहत वे नहीं गए, मगर फिर भी ये पूरे मुद्दे को लेकर वो अपना मत रखते हैं पूरे देश के सामने और जो है जो बातें अवास्तविक है वो यहाँ इन लोगों के द्वारा की जाती है। और वहीं निवृत्त सेनानी वो भी अपने आप को जो है प्रख्यात करने के लिए, अपने आप को पॉपुलर बनाने के लिए ऐसी चीज़ें कहते हैं, मीडिया हाउसेस का सहारा लेते हैं और मीडिया हाउसेस इन सारी चीज़ों से अपनी टीआरपी बढ़ाते हैं। मगर यहाँ अगर थोड़ा इतिहास देखें, CAPF का थोड़ा रोल देखें, सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस का, तो हमें ज्ञान होगा कि उनकी तालीम में कोई क्षति नहीं है। उल्टा उनकी तालीम जो है वो वर्ल्ड क्लास है। वो जो नॉर्मल आर्मी ब्रिगेड की तालीम होती है जो है उस कक्षा की तालीम है। तो देखेंगे अब आगे देखें तो सारे दावे ध्वस्त होते हैं जब हम लोग इतिहास का अध्ययन करते हैं। देखिए, इतिहास में ऐसा कई सारे मामले हैं, राइट फ्रॉम ओवर इंडिपेंडेंस ऐसे कई सारे मामले हैं जहां CAPF का रोल बहुत ही अहम रहा हो, राष्ट्रहित में रहा हो, राष्ट्र की रक्षा करने में रहा हो।
कुछ बिंदु मैंने यहाँ रखे हैं जो कि अपने आप में महत्वपूर्ण है। सारे बिंदुओं को यहाँ अपने आप में स्टडी करना वो इम्प्रैक्टिकल है, उसकी ज़रूरत भी नहीं है, मगर कुछ एक ऐसा बिंदु है समय के जो अपने आप में अति महत्वपूर्ण है CAPF की काबिलियत को एस्टेब्लिश करने के लिए। देखेंगे तीन बिंदु मैंने यहाँ सबसे प्रथम आपके सामने रखे हैं। एक है 1965 का, एक है 1971 का और आखिरी में है 2021 का, ये ताज़ा है। सबसे प्रथम यहीं से शुरुआत करते हैं 1965। देखिए रन ऑफ कच्छ 1965 तंग परिस्थिति थी, भारत और पाकिस्तान के बीच में भी तंग परिस्थिति थी, इनफैक्ट इंडो पाक वॉर भी हुई थी। तो उसके दौरान रन ऑफ कच्छ के एक पॉइंट के ऊपर छोटी सी सीआरपीएफ की बटालियन ने, छोटी सी करीब 10 या 11 जवानों की सीआरपीएफ ने पाकिस्तानी जो आर्मी थी उनके 34 बंदों को वहीं मार गिराया। वो अपने आप में पाकिस्तानी दुश्मन थे और उनको मार गिराया वहाँ। तो ये पूरे वार हिस्ट्री के एनाल्स के ऊपर घटना छप गई, war history, war history of mankind. यहाँ इंडिया एरिया की बात नहीं है, इंडिया एशिया की बात नहीं है, मगर पूरे विश्व के वार हिस्ट्री में ये जो घटना है वो छप गई। क्या उसमें खास था? इसमें खास ये था कि ये ऐसी कुछ चुनी हुई घटनाओं में से है कि जहाँ किसी अर्धलश्करी दल ने, किसी पैरामिलिट्री फोर्स ने नॉर्मल आर्मी ब्रिगेड को हरा दिया हो, उनको मार दिया हो। तो यहाँ यही हुआ। सीआरपीएफ आर our CAPF. देखिए सीआरपीएफ यानी कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, वो they are actually one of the central armed police force. तो यहाँ आपको कंफ्यूज नहीं होना है। CRPF is one of the type of CAPF, CAPF is an umbrella. उसके तहत एक जो ब्रांच निकलती है वो है सीआरपीएफ। तो यहाँ सीआरपीएफ मौजूद थी, सीआरपीएफ, ठीक है। इनके बंदों ने यहाँ, इनके जो है, इनकी छोटी बटालियन ने, बहुत कम बंदों ने पाकिस्तानी सैनिकों को मार गिराया, ठीक है। तो ये एक बहुत ही आप कह सकते हैं कि एक रेयर घटना थी वार हिस्ट्री में। तो यहाँ ये सदा के लिए ये घटना छप गई वार हिस्ट्री के पन्नों पर। प्लस इसी दिन को, इसी पराक्रम को याद करते हुए अप्रैल 9, ये जो वारदात हुई थी वो 9 अप्रैल को हुई थी। तो इसीलिए इस दिन को वैल्यूर दिन के नाम पे जो है मनाया जाता है सीआरपीएफ के द्वारा। वैल्यूर यानी कि पराक्रम या निर्भयता दिवस, या आप कह लीजिए कि एक प्रकार से पराक्रम कह सकते हैं, निर्भयता कह सकते हैं, या वीरता दिवस के नाम से भी आप उसे जानते हैं। तो ये माहिती महत्वपूर्ण है, याद रखने लायक है, प्रिलिमिनरी पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखने लायक है। फिर उसके बाद आगे चले तो 1971 की war, liberation of Bangladesh war से भी हम लोग जानते हैं कैसे भारतीय जो है राष्ट्र ने बांग्लादेश के जन्म को अवकाश दिया, उस सक्रियता को वास्तविकता में तब्दील किया। तो उसमें भी जो दो, वो दो मुख्य एजेंसी थी, बीएसएफ, सीआरपीएफ ये दोनों के दोनों capf है, दोनों के दोनों सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स है, जिन्होंने अपना पराक्रम दिखाया, पराक्रम दिखाकर युद्ध भी जीता और काफ़ी सारे मेडल्स भी जीते, काफ़ी सारी जो है प्रशंसा है वो भी जीती पूरे देश की। ठीक है, तो यहाँ भी इनका रोल बहुत ही अच्छा है। अब 2021 की बात करें तो अप्रैल तीन, जो अप्रैल का महीना गया, तो उसी दिन एक बहुत ही बड़ा अटैक हुआ था, जिस अटैक में लगभग लगभग पाँच से छः हमारे सीआरपीएफ के जवान शहीद हुए और सीआरपीएफ में भी जो कोबरा बटालियन के थे, जो इलीट थे, वे शहीद हुए। And it was the attack ahead of Valour Day. ठीक है, यहाँ अप्रैल नौ को वेलोर डे सेलिब्रेट करते हैं सीआरपीएफ के द्वारा जो है जवान। वहीं उस सेलिब्रेशंस को डाउन करने के लिए अप्रैल तीन को ये हमला हुआ बीजापुर में, जो कि छत्तीसगढ़ का डिस्ट्रिक्ट है, साउदर्न छत्तीसगढ़ का, जिनमें बारह वामपंथियों को मौत के घाट उतारा गया हमारे सीआरपीएफ के जवानों के द्वारा। वहीं हमारे साइड जो कैजुअलिटी थी वो मात्र पाँच और छः की थी। ठीक है, तो इन सारी चीज़ों से ये हम पूर्वार कर सकते हैं कि capf के जो जवान है, उनके जो सैनिक है, वो अपना आप में बहुत ही बहुत ही उच्च स्तरीय तालीमबद्ध है, उच्च स्तरीय। ठीक है, और उन, उन उनके जो तालीम देने वाले हैं वो भी बहुत ही हाई कैलिबर रखते हैं। तो यहाँ से ये बात सिद्ध होती है। तो ये तीन ऐसे समय बिंदु है जो हमें capf की काबिलियत समझने पर या समझने के लिए मददरूप हो सकते हैं। फिर उसके बाद देखें तो देखिए, नॉर्थ ईस्टर्न क्षेत्र जो अपने आप में कभी भी भारत के साथ था ही नहीं, ज्योग्राफिकली तो नहीं है मगर साइकोलॉजिकली भी नहीं था, तो यहाँ इंसर्जेंसी की मूवमेंट बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई थी, हद से ज़्यादा बढ़ गई, तो उसको कंट्रोल करने के लिए आज capf जो है वो जो है आभारी है, हम उसके आभारी है capf के, क्योंकि उनकी बदौलत ही आज यहाँ इस क्षेत्र में शांति कायम है। ठीक है, आज पीस जो है वो अपने आप में capf की presence entire north eastern region में उसको आभारी है। फिर उसके बाद पंजाब में भी गृह युद्ध की स्थिति थी, खालिस्तानी मूवमेंट था। ठीक है, तो इन सारे दंगों को बंद करने के लिए, शांति स्थापित करने के लिए capf ने भरपूर मदद की पंजाब पुलिस की। ठीक है, तो यहाँ भी इसका रोल जो है वो अहम नजर आता है। प्लस श्रीलंका में गृह युद्ध चल रहा था, तमिलियंस, ठीक है, वर्सेस सिन्हालीज, तो ऐसी परिस्थिति में भी हमारे capf के जवान वहाँ पीस कीपर बनकर गए और वहाँ जो परिस्थितियाँ थी उसे शांत किया, नॉर्मल किया और इसमें इन्होंने अहम भूमिका निभाई। ठीक है, तो यह सारी बातें हैं जो कि हमें मानने पर मजबूर करती है कि कैसे भारतीय सेना से capf कम नहीं है। देखिए, यहाँ भारतीय सेना की कोई बुराई की बात नहीं, मगर हम लोग capf की प्रशंसा कर रहे हैं कि उनके कार्य में भी कोई जो है एक प्रकार से हम लोग कह सकते हैं कि कोई क्षति देखने को नहीं मिलती है। They are full trained and they are full equipped. तो सेना अधिकारी को नियुक्त करने के पीछे क्या तर्क है? यस, अब यह भी प्रश्न उठ रहा है कि सरकार का जो ये कदम है या निर्णय कह लीजिए, इसके पीछे क्या तर्क है कि भारतीय सेना के अफसर CAPF के जवानों को या CAPF की एजेंसियों को सलाह देंगे कि कैसे माओइस्ट ऑपरेशन किया जाए, कैसे इंसर्जेंसी के विरुद्ध लड़ा जाए। इसमें कोई तर्क नहीं है, ये कदम तर्कहीन है, क्योंकि भारतीय सेना अपने इतिहास में कभी भी माओइस्ट या इंसर्जेंसी जैसे इंटरनल थ्रेट के साथ नहीं लड़ी है। ठीक है, उन्हें कोई तजुर्बा ही नहीं है, कोई अनुभव ही नहीं है, तो ऐसे समय वे इन्हें सलाह नहीं दे सकते कि जो पूरे अपने जो है अपने जीवन काल के अधिकांश वर्ष यहाँ इंटरनल थ्रेट में या इंटरनल थ्रेट के सामने लड़ने में बिताए हो। ठीक है, तो यहाँ ये सरकारी कदम शत प्रतिशत तर्कहीन है। फिर उसके बाद देखें, भारत के अर्धलश्करी दल के पास विश्व के कुछ घातक सैनिक है। Yes, we do have, we do have some, some wolf warriors. हमारे जो CAPF यानी कि जो पैरामिलिट्री है, उन्होंने अपने जो अच्छे बंदे हैं, अच्छे जवान हैं, उनमें से भी जो अधिकांश अच्छे जो विशेष है उनको चुना है और उन, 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 उनकी एक टीम बनाई है स्पेशल ऑपरेशंस के लिए। ठीक है, तो यहाँ दो नाम हमारे पास है, एक नाम है ग्रेहाउंड्स का और दूसरा नाम है कोबरा बटालियन का। ग्रेहाउंड्स अर्स्टवाइल आंध्र प्रदेश का था ये यूनिट, पूरा यूनिट, और माओवादी को या माओइज्म को, माओवाद को खत्म करने के लिए ये सब बनाया गया था। ये इतना घातक था कि जो माओवादी थे वे इनके डर से, इनके खौफ से माइग्रेट कर जाते थे, पलायन कर जाते थे अन्य राज्यों में। ठीक है, तो ये अपना अपना आंध्र प्रदेश की बहुत ही इलाइट कमांडो फोर्स थी जो मात्र और मात्र माओवादियों को के सामने लड़ने के लिए ही बनाई गई थी। प्लस उसके बाद है कोबरा, जो कि CRPF की एक इलिट बटालियन है, जिसे commando battalion for resolute action कहते हैं। Commando battalion for resolute action बहुत ही घातक है, इलीट है और अपने आप में विश्व के सबसे अच्छे सैनिकों में, सबसे अच्छे योद्धाओं में इनका समावेशन होता है। ठीक है, तो आमतौर पे अगर देखें तो हमारा CAPF बहुत ही क्षमतापूर्ण है, बहुत ही अच्छा है। अब आगे देखें तो CAPF के तालीम, तालीम के अंदर देश भर में मौजूद है। यस, यहाँ जो ऐसे दावे हो रहे हैं कि उनकी तालीम जो है बहुत ही निम्न गुणवत्ता की होती है, तालीम संपूर्ण नहीं होती है, तो उनकी जानकारी के लिए पूरे देश में CAPF के तालीम के अंदर बहुत ही जो है फैले हुए हैं, बहुत ही वेल एस्टेब्लिश्ड है। And they do have इंस्ट्रक्टर्स विथ हाई कैलिबर, ठीक है, जो उन्हें पढ़ाने वाले होते हैं, उन्हें सिखाने वाले होते हैं, वे भी अपने आप में बहुत ही हाई कैलिबर वाले होते हैं। तो उनकी तालीम क्षतिपूर्ण है वो कहना अपने आप में दावा फिजूल है, उचित नहीं है। उसके बाद CAPF के कार्यों में उनकी क्षमता दिखती है। Yes, there is a very vast versatility in their function, ठीक है। कश्मीर से लेकर चुनाव तक वे लोग काम करते हैं, चाहे कोई भी मुद्दा हो, चाहे वो दंगे हो, कोई भी चीज़ हो। जैसे हमें यहाँ दिख रहा है कश्मीर का मुद्दा, तो हम कह सकते हैं कि कश्मीर में लद्दाख में प्रेजेंट है, कश्मीर वैली में आर्मी के साथ जुड़कर Jammu and police, Jammu and Kashmir police के साथ जुड़कर CAPF काम कर रहे हैं। उसके बाद insurgency of north east, controlling riot या कंट्रोल रायोटिंग, जो दंगे होते हैं उसमें भी इन्हें डिप्लॉय किया जाता है। सुरक्षा कवच की जो है दृष्टि से नक्सलिज्म के सामने लड़ने वाले हैं, इलेक्शंस चुनाव अच्छी तरीके से मुक्त और निष्पक्ष रूप से करवाते हैं, ठीक है। तो this is the versatility of their function. तो यहाँ से ये चीज़ पुरवर होती है कि वे लोग क्षति, उनकी जो तालीम है वो क्षतिपूर्ण नहीं है, मगर कुछ ऐसी रणनीति अभी भी बनानी चाहिए ताकि हम लोग ऐसे माओवाद को, ऐसे इंसर्जेंसी को टैकल कर सके। उसकी दिशा में काम करनी चाहिए, नहीं कि उनके ऑपरेशन में क्षति ढूंढने की। अब आगे देखें तो यहाँ तक महत्वपूर्ण बातें थी लेख की। अब यहाँ से हमारा तीसरा चरण शुरू होता है जो अपने आप में संशोधित तत्वों के लिए है और उसके ऊपर ही आधारित है। देखिए यहाँ दो चीज़ें देखनी है, अबाउट CAPF देखेंगे सबसे प्रथम और दूसरा देखेंगे अबाउट इंडियन आर्मी। दोनों ही संक्षिप्त में देखेंगे क्योंकि CAPF आज के केंद्र में है तो शुरुआत CAPF से होगी। देखिए यह एक अम्ब्रेला है of five security forces. There are total five security forces which come under the heading of, which come under the head of CAPF. देखते हैं सबसे प्रथम BSF, CRPF, CISF, ITBP and SSB यानी कि सशस्त्र सीमा बल। देखिए प्रत्येक के फुल फॉर्म है, एक एक को हम लोग देखते जाएंगे, मैं आपको उसका फुल फॉर्म ओरली बता, बताता चलूंगा और उनकी जो क्षमता है वो भी देखते चलेंगे। देखिए BSF से शुरू करेंगे। देखिए BSF की अगर बात करें तो उसका full form border security force होता है, जो मात्र और मात्र सीमा सुरक्षा के लिए ही बनी है, जिनमें एक सौ पचासी बटालियन है, प्लस 2.5 लाख से अधिक यानी कि 2.5 लाख से अधिक जवान है, सैनिक है। CRPF की बात करें तो सबसे बड़ी है among CAPF, biggest agency of CAPF is CRPF, 245 battalions and 3.15 lakh plus personnels. उसके बाद देखें तो ITBP, CISF है, पहले CISF है, उसके बाद ITBP है। तो CISF के तहत 132 बटालियंस है and approximate one four forty, one point forty five lakh personnels है। फिर उसके बाद ITBP की बात करें तो 62 battalions and 89,000 plus personnels and SSB की बात करें तो there are total 67 battalions and over 75,000 personnels. ठीक है, तो ये साइज है हमारे CAPF की, जिनमें सबसे बड़ी C A, C R P F है, I am sorry, और सबसे छोटी जो है सैनिक की दृष्टि से वो है SSB। अगर बटालियन की दृष्टि से देखें तो ITBP है, मगर उनमें सैनिकों की संख्या ज़्यादा है। तो ये पूरी बात है जो कि हमें यहाँ देखने को मिलती है। प्लस प्राइमरी ऑब्जेक्टिव की बात करें CAPF की, कि उनका मूलभूत उद्देश्य क्या है, तो देखिए सबसे प्रथम to secure and guard borders. तीन एजेंसियां हैं जो कि इस कार्य में कार्यरत है, BSF है, ITBP है, SSB है। BSF is guarding border of India, Pakistan and Bangladesh. Pakistan, Bangladesh, यानी कि इंडिया पाकिस्तान की बॉर्डर और इंडिया बांग्लादेश की बॉर्डर BSF के ताबे के नीचे है। ITBP they are dealing with the border areas with China and Myanmar. And SSB की बात करें तो they are dealing with the issues at the border with Nepal and Bhutan. फिर उसके बाद दूसरा उनका उद्देश्य है security of sensitive establishment. Yes, Bharat में कई सारे सेंसिटिव एस्टेब्लिशमेंट्स है, जैसे नंबर ऑफ एयरपोर्ट्स, सारे एयरपोर्ट्स, सारे पोर्ट्स हमारे, नेशनल म्यूजियम्स या बिल्डिंग्स और मोन्यूमेंट्स ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस, जैसे स्टैच्यू ऑफ यूनिटी कह लीजिए, ठीक है, पार्लियामेंट बिल्डिंग हमारी कह लीजिए, गवर्नमेंट ऑफिसेस बड़ी बड़ी, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों की जो रखवाली है वो CISF के तहत है, इनके बंदे करते हैं। जो एयरपोर्ट पे हम देखें मिलिट्री वाले, जिसे हम आमतौर पे जनरली मिलिट्री वाले बोलते हैं, वो अपने आप में CISF होती है, ठीक है, जो one of the CAPF है। फिर उसके बाद counter internal threat. Internal threat में मेन है इंसर्जेंसी एंड दूसरा है नक्सलिज्म, या आप कह लीजिए माओइज्म या वामपंथ। So CRPF it is dealing with this both issues, plus they assist to both, चाहे वो आर्मी हो चाहे वो पुलिस हो। जम्मू कश्मीर में काम करने गए C A P F के बंदे, फॉर एग्जांपल CRPF वहाँ डिप्लॉय हुई, तो CRPF will closely coordinate with the Jammu and Kashmir police and Indian army as well whenever they need. ठीक है, तो अपने आप में बहुत ही वर्सिटलिटी है, तो ये कहना उचित नहीं है कि उनकी जो तालीम है वो क्षति युक्त है या क्षतिपूर्ण है।
उसके बाद देखें तो कुछ तथ्यात्मक माहिती देखनी है इस पर्टिकुलर CAPF के बारे में, जिनमें तीन बिंदु है। सबसे प्रथम पेरेंट एजेंसी एंड मिनिस्टर। तो Ministry of Home Affairs is responsible, it is a parent agency for CAPF and the Home Minister is the minister responsible. Right now Amit Shah is responsible for the affairs of CAPF. Annual budget की बात करें तो ओवर 92,000 करोड़ का एनुअल बजट है। If you convert it into US dollar then it will become रफली 13 बिलियन। रिक्रूटमेंट बाय की बात करें तो there are two agencies which recruits for CAPF, one is UPSC and the other one is Staff Selection Committee, जो एग्जाम के तहत, कॉम्पिटिटिव एग्जाम के तहत रिक्रूटमेंट करते हैं। फिर उसके बाद देखिए CAPF का जो पर्सनल है वो मात्र और मात्र इंडिविजुअली काम नहीं करते, मगर भारत की जो महत्वपूर्ण अमुक कुछ संस्थाएँ हैं उनके साथ भी जुड़े हुए हैं, उनके साथ भी काम करते हैं। कुछ संस्थाओं का नाम मैंने आपके सामने यहाँ रखे हैं प्रतीकात्मक दृष्टि से, जिनमें रिसर्च एंड एनालिसिस विंग है, स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप है, नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है, इंटरनेशनल ब्यूरो है, सीबीआई है, एनडीआरएफ यानी कि नेशनल डिजास्टर रेस्क्यू फोर्स है, एनसीबी है, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो है। ठीक है, तो इन सारी एजेंसियों के साथ मिलकर परिस्थिति संभालने के लिए CAPF जो है वो कटिबद्ध है, पीस ऑर्डर मेंटेन करने के लिए कटिबद्ध है। तो ये बात रही CAPF की। अब दूसरा बिंदु है अबाउट इंडियन आर्मी। संक्षिप्त में देखना है क्योंकि आज बात करनी है CAPF के बारे में जो हमने कर ली। इंडियन आर्मी के साथ हम लोग मात्र कंपेयर ही करेंगे कि कैसे ये दोनों भिन्न है, कैसे इनके उद्देश्य भिन्न है, इनके स्वभाव भिन्न है, कैसे इनके कार्यक्षेत्र भिन्न है। देखिए सबसे प्रथम लैंड बेस्ड है, ये एक आर्टिलरी है, लैंड बेस्ड है। Plus it is the largest component of Indian armed forces, largest components. It actually gives employment to रफली 13 lakh plus people in the country. ठीक है, तो सबसे बड़ा सशस्त्र यूनिट है भारत का। फिर they are also involve in humanitarian aid, जहाँ कहीं भी ज़रूरत हो तो वो वहाँ ह्यूमैनिटेरियन एड करने, अ, जो है जा सकते हैं या जा रहे हैं। Plus they are peace keepers too, चाहे वो वर्ल्ड वार जैसी परिस्थिति हो, चाहे वो अन्य परिस्थिति हो, यहाँ शांति बनाए रखने का कार्य भी करते हैं। Their primary motive is to ensure national security and unity. Yes, it is the primary motive. ठीक है, वे बॉर्डर भी गार्ड करते हैं और, अ, जो है जहाँ ज़रूरत लगे वहाँ, अ, जो है इंटरनल थ्रेट में भी कार्यशील है। मगर भारत में इतने सारे कार्य है कि अपने आप में मात्र और मात्र इंडियन आर्मी के ऊपर, अ, जो है निर्भर रहना वो इम्प्रैक्टिकल है। तो इसीलिए यहाँ हमने CAPF को भी साथ में पैरेलली डेवलप किया है।
Plus it's a single entity, Indian army is a single entity. जैसे हमने CAPF के तहत ब्रांचेस देखी अलग अलग एजेंसीज की, ऐसी ब्रांचेस यहाँ देखने को नहीं मिलती। There is a hierarchy, there is a departmental system, but within itself, ठीक है, कोई अलग एंटिटी नहीं है। और इस सिंगल एंटिटी के जियोग्राफिकली सात कमांड्स है पूरे भारत में, ठीक है, जिनमें सेंट्रल, वेस्टर्न, साउदर्न ऐसे पूरे सात कमांड है और उसके तहत वो कार्य करती है। तो ये बात रही इंडियन आर्मी की। तो यही फंडामेंटल डिफरेंस है Central Armed Police Force and Indian Army के बीच में। दोनों के कार्य अलग है, दोनों के कार्य स्वभाव अलग है, दोनों के कार्य क्षेत्र अलग है, तो दोनों को कंपेयर करना भी एक प्रकार से इम्प्रैक्टिकल रहेगा। तो इसलिए यहाँ हमें कहना होगा या हम कह सकते हैं कि CAPF के जवान जो है उनकी तालीम बहुत ही अच्छी रहती है, they are well trained, they are well equipped also. और अगर इतिहास देखें तो उन्होंने वीरता भी काफ़ी सारे काफ़ी सारी घटनाओं में हमें दिखाई है। तो ये चर्चा करना उचित नहीं है कि उनकी तालीम क्षतिपूर्ण है। तो यहीं इसी के साथ हम लोग आज हमारी बात को समाप्त करते हैं। I hope you enjoyed the lecture. इस पूरे इस पूरी चर्चा के निष्कर्ष के रूप में एक हमारे पास मॉडल क्वेश्चन है जो कि प्रिलिमिनरी पॉइंट ऑफ व्यू से है, जो आपके स्क्रीन के ऊपर है। निम्नलिखित कथनों के ऊपर आपको विचार करना है। तीन कथन हमारे पास है। सबसे प्रथम, अप्रैल नौ के दिन सीआरपीएफ के द्वारा वीरता या पराक्रम दिवस मनाया जाता है। दूसरा, CAPF में सबसे छोटी एजेंसी एसएसबी है सैनिकों के सैनिकों की दृष्टि से। और तीसरा बिंदु है, CAPF मात्र आंतरिक समस्याओं को निपटने में मददरूप, मात्र आंतरिक जो आंतरिक समस्या है उसको ही निपटने में मददरूप है। हमें इन कथनों को पढ़ना है अच्छे से, इनमें से जो जो असत्य है, जो गलत है, उनको हमें चुनना है, चाहे एक हो एक से अधिक हो। तो सबसे प्रथम ऑप्शन कहता है उपर्युक्त में से कोई नहीं, यानी कि तीनों के तीनों सत्य वाक्य है। बी कहता है मात्र एक असत्य है, सी कहता है मात्र दो असत्य है और डी कहता है मात्र तीन असत्य है। आपको इसका सही जवाब देने की कोशिश करनी है कमेंट बॉक्स में। हमारी तरफ से इसका जवाब इस सेशन के प्रीमियर होने के कुछ घंटों के बाद वहाँ पिंड अप किया जाएगा, आप वहाँ से रेफरेंस ले सकते हैं। तो यही थी आज की बात जो आपको परीक्षा में मददरूप साबित हो सकती है। I hope you enjoy the lecture. हम लोग मिलेंगे अगले दिन अगले संशोधित लेख के साथ, उसके संशोधन व संपादन के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए ग्रोथ माउंट UPSC. जय हिंद।